Yes, good evening everyone. Class को कंटिन्यू करते हैं एंड देखते हैं capital budgeting में कहाँ तक हमने किया था, आगे का लेक्चर कंटिन्यू करते हैं वहाँ से। सबसे पहले मैं थोड़ा इसको इरेज कर लेता हूँ। ये लास्ट लेक्चर के notes हैं एंड capital budgeting टेक्निक में पांच टेक्निक मैंने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था और notes लिखाए थे, करेक्ट। चलो अभी एक भी स्पेशल केस पे हम नहीं हैं, पहले टेक्निक के बारे में क्वेश्चन देखेंगे फिर आएंगे स्पेशल केस पे, करेक्ट। आ जाओ जरा। हाँ जी, चैप्टर है अपना capital budgeting. अभी तक में जो हमने डिस्कशन किया है उसके बेसिस पे क्वेश्चन बनाते हैं। बहुत सारे पास्ट में जो क्वेश्चन है टेक्निक के ऊपर ही आए होते हैं, आराम से बनेंगे आपसे। मैंने बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर कर दिया है एंड capital budgeting टेक्निक की बात करूं, टेक्निक की बात करूं तो हमने पांच टेक्निक डिस्कस कर लिया है। क्या? ARR, payback period and discounted payback period, NPV, PI and IRR, correct. इतना हमारा डिस्कशन हो चुका है और मैंने ट्रीटमेंट ऑफ लॉस भी बता दिया। capital budgeting में लॉस की तीन केस हो सकता है, ठीक। अब क्वेश्चन को कंटिन्यू करते हैं, आ जाओ जरा। जो भी हमने डिस्कस किया है बार बार मैं उसको फ्रिक्वेंटली बोल के याद दिलाता रहूंगा जब क्वेश्चन आएगा जिस टॉपिक से जिस कंसेप्ट से रिलेटेड, कि आपको याद आए कि सर ने ऐसा पढ़ाया था, ठीक है। नवंबर 18 का क्वेश्चन है बुक में, बुक का पेज नंबर देखोगे तो पेज नंबर 18 पे है, 10 मार्क्स में आया हुआ क्वेश्चन है। देखते हैं। PD limited, an existing company, is planning to introduce a new product with a project life 8 years. Project cost 2 crore 40 lakh, ठीक है। कॉस्ट कितना है प्रोजेक्ट का? 2 करोड़ 40 लाख। लाइफ कितनी है? 8 years. At the end of 8 year no salvage value will be realise.
लाइफ है एट इयर्स, सेल्वेज वैल्यू है नील, कॉस्ट कितनी है two crore forty lakh, correct. Working capital thirty lakh will be needed, working capital दे रखा है थर्टी लाख। कह रहा है अगर हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे हम ऑपरेट करें तो दो लाख यूनिट बना के बेच सकते हैं, लेकिन <coughs> ये तो मैक्सिमम कैपेसिटी है ना, एंड कंपनी जरूरी नहीं अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे ऑपरेट करे। तो पहले साल हमने इतना बना के बेचा, दूसरे साल ये, तीसरे साल ये। अच्छा ये थ्री टू फाइव मतलब तीसरा, चौथा और पांचवें साल का सेम डेटा है, one lakh forty thousand. Six to eight मतलब six year, seventh year, eight year, तीनों साल में सेम डेटा है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट हमने तीनों साल में बना के बेचा, ठीक। सेलिंग प्राइस है टू हंड्रेड, जिसमें से वेरिएबल कॉस्ट है फोर्टी परसेंट, तो कंट्रीब्यूशन कितना होगा बताइए? टू हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट जो कि होगा वन ट्वेंटी। फिक्स कॉस्ट दे रखा है, ये क्या है? Operating fix cost. In addition to this advertisement expenditure will have to be incurred. <laughs> अब देखना जरा, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर दे रखा है, ठीक, पहले साल का दिया है, दूसरे साल का दिया है, तीन से पांच साल के लिए सेम है। यहाँ पे प्रोडक्शन भी थ्री टू फाइव ईयर्स के लिए सेम था। जिस साल में मान लो तीसरा साल, चौथा साल, पांचवें साल का अगर खर्चे भी सेम हो, रेवेन्यू भी सेम हो, तो एक ही बार में कैश फ्लो निकाल सकते हैं, ठीक। एक ही बार में निकाल के हम बोल सकते हैं कि third year, fourth year, fifth year तीनों साल के लिए यही कैश फ्लो है। अगर कोई भी आइटम चेंज हो रहा हो तब ये नहीं कर सकते, लेकिन सारे ही आइटम सेम हो, सारी रेवेन्यू सेम हो, सारे कॉस्ट के आइटम सेम हो, तो तीनों साल के लिए एक ही बार कैश फ्लो निकाल सकते हैं। वैसे ही देखो सेल्स सिक्स सेवन एट ईयर का सेम था, खर्चे भी सेम है, ये देखिए एडवर्टीजमेंट का, और डेप्रीसिएशन तो हर एक साल सेम होगा, फिक्स कॉस्ट हर एक साल सेम होगा, तो यानी कि सिक्स सेवन एट तीन साल का अलग अलग ना करके क्या आप अलग अलग कर सकते हैं? कर सकते हैं। टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा, एक बार में कर सकते हैं। Income tax twenty five percent, straight line method of depreciation is permissible for tax purpose, यानी कि स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रीसिएशन कैलकुलेट करना है। Cost of capital present value factor के लिए ये डिस्काउंटिंग रेट है। Assume no loss can be carry forward, किसी साल में लॉस होता है तो सेटअप का तो बोला नहीं तो होगा नहीं, तो टैक्स सेविंग निकालेंगे नहीं। क्या अगले साल सेटअप करके टैक्स कैलकुलेट करते टाइम सेटअप करेंगे? नहीं, कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। तो ये बात ध्यान रखना है आपको, ठीक है। थर्ड केस है ये।
प्रेजेंट वैल्यू टेबल दे रखा है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के लिए। Advise about the project acceptability, अगर डिसीजन देना हो किसके बेसिस पे देंगे, कुछ ना बोले तो सबसे बढ़िया है एनपीवी, एनपीवी के बेसिस पे देंगे, ये मैंने पढ़ाया था आपको। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर भी कंसीडर करता है, डिस्काउंटिंग है इसमें, साथ ही में ये मानता है कि INTERMEDIATE कैश फ्लो जो है, इन बिटवीन का जो कैश फ्लो जनरेट हो रहा है वो री इन्वेस्ट होता है किस रेट पे, केसी के रेट पे। ठीक है, आओ जरा, बहुत बेसिक क्वेश्चन है ये तो। नवंबर 18, सबसे पहले निकालो इनिशियल इन्वेस्टमेंट, जिसमें एक तो कॉस्ट ऑफ एसेट्स दे रखा है टू करोड़ फोर्टी लाख, इसी में वर्किंग कैपिटल भी जुड़ता है थर्टी लाख, टू करोड़ सेवेंटी लाख आएगा। इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना आएगा, टू करोड़ सेवेंटी लाख। अब आते हैं कैश फ्लो आफ्टर टैक्स पे। Calculation of cash flow after tax, ठीक, कैसे निकलता है कोई बताएगा? पहला क्वेश्चन है तो एक बार रिवाइज करके। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट घटता है तो कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट घटाएंगे, डेप्रीसिएशन घटाएंगे, पीबीटी आएगा, टैक्स घटाएंगे, पैट आएगा, फिर डेप्शन वापस से ऐड कर देंगे। डेप्रीसिएशन घटाने और जोड़ने का क्या लॉजिक है, क्योंकि डेप्रीसिएशन एक तो नॉन कैश एक्सपेंस है, तो वापस से जोड़ दिया हमने, घटाया था तो ऊपर घटाया क्यों था, टैक्स बेनिफिट बचाने के लिए, और खर्चे क्लेम कर लिए तो उस पर टैक्स सेविंग हो गई। किसी क्वेश्चन में अगर टैक्स हो ही ना तो डेप्शन का ये घटाने जोड़ने का काम करने की जरूरत नहीं। किसी क्वेश्चन में बोले कि अगर टैक्स नहीं है, डेप्रिसिएशन को इग्नोर करिए टैक्स पर्पस के लिए, तो ये काम नहीं करेंगे। क्यों? डेप्रिसिएशन अगर खर्चा क्लेम ही करते हैं टैक्स बचाने के लिए, जब उस पर टैक्स एक्सपेंस बचेगा ही नहीं तो हमें करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, यहाँ देखो ईयर वन टू थ्री से फाइव तक सेम है एंड सिक्स से एट तक सेम है, करेक्ट। कितना आउटपुट है, sixty thousand, eighty, one lakh forty, one lakh twenty thousand. तो कंट्रीब्यूशन कितना आएगा, आपको पता है कंट्रीब्यूशन कैसे निकलता है, यूनिट या output into contribution per unit.
कितना है contribution per unit 120, 60,000 into 120, 72 lakh आया, 96 लाख आया, 1 करोड़ 68 लाख आया, 1 करोड़ 44 लाख आया, correct. Less fix cost, less depreciation, तो ये क्या आएगा पीबीटी, इसमें से क्या घटेगा टैक्स, तो ये क्या आएगा पैट, इसमें जोड़ दोगे डेप्शन, तो ये आएगा cash flow after tax, where depreciation कितना आएगा बताइए पर एनम 30 लाख आया, बताओ जरा। और फिक्स कॉस्ट एक और खर्चा आया था एडवर्टीजमेंट का, देखो चलो फिक्स कॉस्ट 30 लाख है, एडवर्टीजमेंट <coughs> एडवर्टीजमेंट का खर्चा कितना है 50 लाख, 25 लाख, यहाँ पे 50 लाख, 25 लाख, 10 लाख एंड 5 लाख। फिर क्या है डेप्रिसिएशन जो कि है 30 लाख, चलो करो जरा 72 lakh minus 30 lakh minus 50 lakh minus 30 lakh, 38 lakh loss है। अगर बोलता कि सब इसी साल किसी और प्रोजेक्ट के प्रॉफिट से सेटअप हो जाएगा तो टैक्स सेविंग निकालते, नहीं बोला तो इतना ही लॉस आएगा। ऐड करो डेप्शन तो 8 लाख का लॉस आया। सेकेंड ईयर में देखो इलेवन लाख। क्या ये लॉस सेटअप करेंगे अगले साल टैक्स कैलकुलेट करते टाइम? <coughs> बोलो नहीं। क्यों? क्योंकि कह रहा है कि लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा, लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा तो सेटअप करने की जरूरत नहीं, यानी कि इस पे टैक्स निकलेगी। कितना है टैक्स रेट? 25%। थर्ड में देखिए 1 करोड़ 68 लाख माइनस 30 लाख माइनस 10 लाख माइनस 30 लाख। ठीक है, ये देखो 1 करोड़ 44 लाख करेक्ट। थर्ड में आओ, एक होता है टर्मिनल कैश फ्लो, जरा ये भी समझा दूं आपको, ये करने की जरूरत नहीं थी, मैं सीधा कर सकता था, पहला क्वेश्चन है, ज्यादा एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ठीक है, इसमें दो चीज आते हैं, पोस्ट टैक्स सेल्वेज वैल्यू जो कि है नील, <coughs> ठीक, एक तो सेल्वेज वैल्यू नील है, क्या कोई टैक्स सेविंग कैलकुलेट हो सकता है इस पे? सर टैक्स रेट तो दिया है, पर आपने बोला था जब स्ट्रेट लाइन मेथड हो तो टैक्स पेबल टैक्स सेविंग आता ही नहीं, तो ये नील ही आएगा। दूसरा, वर्किंग कैपिटल रिलीज होगा क्या? तो हाँ जी रिलीज होगा। जो वर्किंग कैपिटल 30 लाख लगा था ना, वो 8 ईयर के एंड में आएगा। अब कैलकुलेट करते हैं एनपीवी।
ध्यान से सुनना, अभी एक टेक्निक बताऊंगा। ईयर लिख लो, वन टू थ्री से फाइव, सिक्स से eight and eighth year. Cash flow देखो, एट लाख निगेटिव है पहले साल में, दूसरे साल में <coughs> thirty eight lakh twenty five thousand, तीसरा साल, चौथा साल, पांचवा साल, तीन साल सेमी कैश फ्लो है जो कि ये है one crore three lakh fifty thousand, correct. छः सात आठ ये तीन साल सेमी कैश फ्लो है जो कि ये है eighty nine lakh twenty five thousand. और अंत में आठवें साल के अंत में एक और चीज आएगा ना, तीस लाख का working capital. Present value factor देखो, ये तो पहले साल का है तो ये है जीरो पॉइंट नाइन जीरो नाइन, दूसरे साल का जीरो पॉइंट एट टू सिक्स। <coughs> बुक में अगर आप देखोगे तो तीसरा साल, चौथा साल, पांचवें साल का सेपरेट सेपरेट कैश फ्लो है, फिर उनका अपना पीवी फैक्टर। उससे बढ़िया अगर सेम ही है तीसरा साल, चौथा साल और पांचवें साल का, तो एक ही बार कैश फ्लो लिख दो। और जब तीन साल के वो कैश फ्लो एक है तो उनके पीवी फैक्टर जोड़ के, जिसको प्रेजेंट वैल्यू एन्यूटी फैक्टर बोला जाता है, उससे इंटू कर सकते हैं। तो ये थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर और फिफ्थ ईयर है ना, तो देखो थर्ड फोर्थ फिफ्थ यही है ना, तीनों का पीवी फैक्टर सीधा जोड़ लो इनको, zero point seven five one plus zero point six eight three plus zero point six two one कितना आया, टू पॉइंट जीरो डबल फाइव। ये क्या है, sixth year, seventh year, eighth year का कैश फ्लो। तो एक ही बार लिख के और तीनों साल के पीवी फैक्टर को जोड़ के इंटू कर सकता हूँ। ये रहा सिक्स सेवन एट, जरा जोड़ना, जो कि आ रहा है वन पॉइंट फाइव डबल फोर। <coughs> और ये तो आठवें साल के एंड का कैश फ्लो है ना, तो आठवें साल का पीवी फैक्टर लगेगा जो कि है जीरो पॉइंट फोर सिक्स सेवन। यहाँ आ गया प्रेजेंट वैल्यू, करो जरा, eight lakh into zero point nine zero nine, seven lakh twenty seven thousand two hundred ये निगेटिव में है, thirty eight lakh twenty five thousand into zero point eight two six, thirty one lakh fifty nine thousand four hundred fifty, two one two six nine two five zero.
कोई बच्चा क्या सेपरेट सेपरेट हर एक साल का कर सकता है? डेफिनेटली कर सकता है। मेरा काम है दोनों तरीका बताना, सेपरेट तो आप खुद ही से कर सकते हैं, ऐसे करोगे थोड़ा जल्दी हो जाएगा। कितना आया पीबीएफ इनफ्लो? ये क्या है? पीबीएफ इनफ्लो। इसमें से क्या घटाओगे, लेस करोगे पीबीएफ आउटफ्लो, तो जो आता है उसको बोलते हैं नेट प्रेजेंट वैल्यू। 2 करोड़ 70 लाख है, ठीक है। तो ये आया एनपीवी। डिसीजन एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करेंगे। Since NPV is positive, NPV positive है, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड, ठीक है। अब जब हमने उन्हीं का फिगर यूज किया है तो देखो फिगर क्या आएगा, एग्जैक्ट, क्योंकि हमने जो प्रेजेंट वैल्यू का <coughs> फैक्टर यूज किया है वो एग्जैक्टली वही यूज किया है जो एग्जाम में गिवन था। तीन फैक्टर दिया था, इन्होंने भी तीन यूज किया, खुद से कैलकुलेटर पे निकालोगे, हो सकता है राउंड ऑफ की वजह से चेंज हो जाए। जब एग्जाम में दे जो फैक्टर वही आपको यूज करना है, ये याद रखना है बस। ये आओ, A limited is considering three project. <coughs> मैं एक और बात बता दूं आपको, हर एक वेराइटी का ना दो या तीन क्वेश्चन दिया हुआ है बुक में। जिस वेराइटी का क्वेश्चन कराऊं उस वेराइटी का आप देखोगे तो दो तीन क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। सारे वेराइटी का रिपीटेड क्वेश्चन कराना संभव नहीं है, तो हर एक क्वेश्चन कोशिश करेंगे नया और यूनिक वाला करें, करेक्ट। हाँ, किसी क्वेश्चन में कि दूसरे वेराइटी से कोई ऐसी पॉइंट है जो मुझे एक्सप्लेन करना है, कराना जरूरी है, वही मैं रिपीट कराऊंगा, नहीं तो मैं कोशिश करूंगा हर एक क्वेश्चन जो बिल्कुल डिफरेंट हो वो करे। तीन प्रोजेक्ट है and cash flow associated with project दे रखा है, ठीक।
<coughs> तीन प्रोजेक्ट कौन सा है, A B and C. Cash flow देखिए, सी जीरो का मतलब आज जो लगेगा इसको क्या बोलते हैं, इनिशियल इन्वेस्टमेंट। इसी को बोलते हैं ना इनिशियल इन्वेस्टमेंट, जो आज लगता है। ये निगेटिव में भी है, ध्यान से देखो, यानी कि आउटफ्लो है। और ये जो है पॉजिटिव में, सी वन का मतलब एक साल बाद का, सी टू का मतलब कैश फ्लो आफ्टर टू ईयर, दो साल बाद का, सी थ्री का मतलब तीन साल बाद, सी फोर का मतलब चार साल बाद। और ये सारे जो फिगर है ये क्या कैश इनफ्लो है। समझ में आया आपको? चलिए पूछा क्या है, calculate payback period of each three project. <coughs> देखना ध्यान से, पेबैक पीरियड का मतलब कितने साल में अपनी इन्वेस्टमेंट रिकवर हो जाएगी। डिस्काउंटेड पेबैक नहीं बोला, पेबैक पीरियड बोला, करेक्ट। अब जब राउंड फिगर है तो आप ऐसे ही बता सकते हैं। देखिए दस हजार लगा है, कितने साल में रिकवर हो रहा है, पहले साल में चार, दूसरे साल में चार, एट थाउजेंड, और यहाँ तीसरे साल में कुमुलेटिव करोगे तो क्या आएगा, टेन थाउजेंड। अगर आप इसको कुमुलेटिव ना करके सीधा भी बोल दो तो सर थ्री ईयर में रिकवर हो रहा है, पहला दूसरा और तीसरा साल का देखो इनफ्लो आउटफ्लो के बराबर है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। पेबैक पीरियड कितना है, ten thousand minus two thousand minus two thousand minus six thousand, that is three years. या फिर हमने जो करा है अगर कुमुलेटिव भी करते आप वन टू थ्री कैश फ्लो लिखते two thousand two thousand six thousand cumulative करते two thousand two plus two four thousand four plus six ten thousand. कितने साल में रिकवर हो रहा है, तो देखो एग्जैक्ट फॉल कर रहा है ना, फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं, वो तो तब लगाते हैं जब दो ईयर के बीच में रिकवर हो रहा हो, थ्री इयर्स। वैसे ही बी के लिए देखोगे तो पेबैक पीरियड <coughs> देखो दो हज़ार लगा है, पहले साल में कुछ नहीं आया, दूसरे साल में ही टू थाउजेंड आ गया, तो year two payback period B के लिए किया है two years, that is two thousand minus zero minus two thousand. Third के लिए देखो टेन थाउजेंड लगाया, कितने साल में रिकवर हुआ होगा, टू, दूसरे साल में और two, two plus two four, four plus six ten, यानी कि तीन साल में। तो सी के लिए पेबैक पीरियड हो जाएगा थ्री इयर्स।
अब क्या पूछता है, if the cut off period is year two, cut off period क्या है, ईयर टू, यानी कि मैनेजमेंट चाहता है उसी प्रोजेक्ट सबको सिलेक्ट करे जो दो साल में पैसा रिकवर करके दे। Then which project should be selected, बताओ। या तो सिर्फ एक ही है जो दो साल में रिकवर हो रहा है, that is project B. Project A का भी थ्री इयर्स था पेबैक पीरियड, प्रोजेक्ट सी का भी थ्री इयर्स है, सिर्फ प्रोजेक्ट बी है जो टू इयर्स में रिकवर करके देगा। तो दो नंबर में क्या लिखोगे, since payback period of project B is two years, therefore project B should be selected if cut off period is two year. ठीक है, दो साल कट ऑफ पीरियड है तो सिर्फ बी सिलेक्ट होगा। <coughs> Project with positive NPV if opportunity cost is ten percent, कह रहा है डिस्काउंट रेट अगर टेन परसेंट हो, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बोले, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोले, तो एनपीवी बताइए किसका एनपीवी पॉजिटिव आएगा, निकाल देते हैं एनपीवी और क्या। वैसे तो ये क्वेश्चन अब मुझे कराना था सिर्फ डी और ई पॉइंट के लिए, पर मैं सारा ही करवा दिया आपको। एनपीवी बताओ, प्रोजेक्ट ए का देखो, year one two three, cash flow, present value factor बताइए, nine zero nine eight two six seven five one, तो ये हो जाएगा PVF inflow minus PVF outflow कितना है, दस हज़ार है ना, तो ये हो जाएगा एनपीवी।
ये तो आया निगेटिव एनपीवी। हमें पूछ रहा है पॉजिटिव एनपीवी के साथ कौन कौन से प्रोजेक्ट आएंगे, ए तो नहीं आएगा। प्रोजेक्ट बी सीधा ही कर देता हूं मैं। एनपीवी का फॉर्मूला क्या है, PVF inflow minus PVF outflow. बताओ बी में देखो, पहले साल में कोई कैश फ्लो है नहीं, दूसरे साल में 2000 है, दूसरे साल का 826 है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, तीसरे साल में है 4000, इसका है 751, चौथे साल में है 6000 और चौथे साल का है 683 माइनस पीबीएफ आउटफ्लो जो कि है 2000, ये आया 8754 माइनस 2000 6754। <coughs> ठीक, तो देखो पेबैक पीरियड के बाद ये तो निगेटिव था, ये पॉजिटिव आया। सी का आप कर लोगे, बहुत बेसिक सा है यार, इसमें क्या करना, मेरे को तो सिर्फ डी और ई पॉइंट पढ़ाने थे, इतना आसान पॉइंट आप खुद कर सकते हैं। सी का भी आप निकाल लेना, पीवीएफ इनफ्लो माइनस आउटफ्लो। हाँ जी, डिसीजन मेकिंग में डी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन कभी आ भी जाए तो ए बी सी आप इजिली कर लोगे। Payback period give too much weighted to cash flow that occur after <coughs> cut off date, true और फॉल्स? तो लिखेंगे फॉल्स। क्यों? मैंने आपको पढ़ाया था पेबैक पीरियड वहीं तक के कैश फ्लो को ध्यान देता है जहां तक इन्वेस्टमेंट रिकवर ना हो जाए। हम तो पेबैक में निकाल ही रहे हैं तब तक का साल जब तक इन्वेस्टमेंट रिकवर हो जाए, उसके बाद क्या कैश फ्लो जनरेट हो रही है इसको ध्यान नहीं देता, तो लिखेंगे फॉल्स। पेबैक पीरियड उन कैश फ्लो को वेटेज देता है जो कट ऑफ पीरियड से पहले फॉल कर रहे हैं। If the firm use single cut off period for all three project, एक कोई single cut off period use कर ले पेबैक पीरियड में <laughs> तो बताओ, हमें पता है ना पेबैक पीरियड शॉर्टर पीरियड उससे जो कम होगा, मान लो मैंने टू इयर्स बोल दिया तो टू इयर्स से कम जिनका पेबैक होगा वही सिलेक्ट होंगे। तो कह रहा है अगर सिंगल एक कट ऑफ डेट सिलेक्ट कर लिया जाए, कट ऑफ पीरियड सिलेक्ट कर लिया जाए, it is likely to accept too many short project. बिल्कुल सही बोल रहा है, अगर ऐसा हुआ तो इनसे जो कम जिनकी पेबैक पीरियड होगा सिर्फ वही सिलेक्ट होंगे। तो पेबैक पीरियड को अगर सिंगल कट ऑफ से पेबैक पीरियड को सिलेक्ट करते हैं तो ऐसा बिल्कुल संभव है कि सिर्फ छोटे छोटे लाइफ वाले प्रोजेक्ट हम सिलेक्ट करेंगे। ठीक है।
चलो एक छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत बेसिक सा है, लेकिन इसमें एक छोटा सा लाइन है, देखिए जरा। A company is evaluating a project that require initial investment of 60 lakh in fixed asset and 12 lakh toward working capital. तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा? 60 लाख प्लस 12 लाख। बताओ इनिशियल इन्वेस्टमेंट में fix asset plus working capital दोनों में जो पैसा लगता है वो 72 lakh. It is expected to increase, ये प्रोजेक्ट करे तो क्या होगा? इंक्रीज होगा क्या? Real cash inflow before tax. इसमें दो वर्ड है, एक रियल और एक cash inflow before tax. Cash inflow before tax का मतलब क्या होता है? डेप्रिसिएशन घटा है क्या? बोलो, लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था, नहीं, यानी कि अभी डेप्शन भी घटाना है, फिर टैक्स भी घटाएंगे, फिर डेप्शन जोड़ देंगे, ठीक। 24 लाख है ड्यूरिंग लाइफ, सेल्वेज वैल्यू जीरो है और लाइफ कितना है? 5 years. Company follow straight line method of depreciation, ठीक है, फॉर टैक्स पर्पज। अब जब <coughs> straight line method of depreciation follow करते हैं तो कोई भी प्रॉफिट या लॉस नहीं आता सेल्वेज वैल्यू पे, इसीलिए कोई टैक्स भी नहीं लगता, ठीक। तो post tax salvage value salvage value के बराबर ही आएगा, जो कि हमारे केस में nil. Inflation is expected to be 6%, ठीक है। For evaluating similar project company uses discount rate 12% in real terms. ये क्या है? देखो एक छोटा सा नोट लिख लो, बाद में डिटेल में पढ़ाऊंगा, याद होगा आपको स्पेशल केस में एक पॉइंट लिखाया है, इन्फ्लेशन इन capital budgeting, ठीक है। एक किसी भी चीज को एक्सप्रेस कर रहे हैं रियल टर्म्स में और नॉमिनल टर्म्स में, इसमें क्या फर्क है? नॉमिनल का मतलब होता है इन्फ्लेशन इज एडजस्टेड, इन्फ्लेशन जब एडजस्ट हो जाए रियल में तो नॉमिनल हो जाता है, यानी कि रियल में इन्फ्लेशन एडजस्ट नहीं होता, इन्फ्लेशन इज नॉट एडजस्टेड, यानी कि सर रियल मतलब before inflation adjustment, inflation adjust है जिसमें उसको बोलते हैं नॉमिनल। ये एक लाइन लिख रहा हूं, याद रखना है। अगर कैश फ्लो रियल है ना तो डिस्काउंट रेट भी रियल होना चाहिए, कैश फ्लो नॉमिनल है ना तो डिस्काउंट रेट भी नॉमिनल होना चाहिए। यानी कि अगर कैश फ्लो नॉमिनल है, कैश फ्लो का मतलब जो कैश इनफ्लो आ रहा है उसमें इन्फ्लेशन एडजस्ट है, तो डिस्काउंट रेट भी नॉमिनल चाहिए उसको प्रेजेंट वैल्यू करने के लिए। हमारे केस में <coughs> हमारे केस में ये कैश फ्लो क्या था? रियल था, तो डिस्काउंट रेट क्या चाहिए? रियल। रियल डिस्काउंट रेट दे रखा है। अगर ये नॉमिनल डिस्काउंट रेट दिया होता तो नॉमिनल में से इन्फ्लेशन हटा के रियल इसको बनाते, क्योंकि हमारा कैश फ्लो क्या है? रियल है।
याद रहेगा। पर इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे मजे की बात कर दी, ट्वेल्व परसेंट का भी दिया, ये मिस्टेक था, ये सिक्स परसेंट का डिस्काउंट रेट है, सिक्स परसेंट का भी दिया। बच्चों को लगा डिस्काउंट रेट ट्वेल्व परसेंट है, सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन है, घटा के सिक्स परसेंट आएगा आफ्टर इन्फ्लेशन। नहीं, ये तो रियल ही है ना डिस्काउंट रेट, और रियल कैश फ्लो दिया है तो रियल कैश फ्लो को रियल रेट से ही तानते हैं, प्रेजेंट वैल्यू करते हैं, नॉमिनल कैश फ्लो को नॉमिनल रेट से तानते हैं। तो आपको करना कुछ नहीं था। इससे मिलता जुलता स्पेशल केस में क्वेश्चन कराऊंगा जहां पे आपको एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, नोट लिखो, रियल कैश फ्लो इन्फ्लेशन से रिगार्डिंग इतना बस आपको जानना है पूरी capital budgeting में कि कैश फ्लो रियल है तो डिस्काउंट रेट रियल होना चाहिए, कैश फ्लो नॉमिनल है, नॉमिनल मतलब इन्फ्लेशन एडजस्ट है उसमें, तो डिस्काउंट रेट भी इन्फ्लेशन के साथ चाहिए, नॉमिनल डिस्काउंट रेट, ठीक। Real cash flow shall be discounted at real rate, real discount rate and nominal cash flow shall be discounted at nominal cash flow. Cash flow nominal, discount rate nominal चाहिए, cash flow real, discount rate real चाहिए। हमारे केस में तो कैश फ्लो रियल बोल के दिया है, पर डिस्काउंट रेट भी रियल दिया है, तो एडजस्टमेंट नहीं करनी, उसी डिस्काउंट रेट से प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। <coughs> ठीक, तब तो बहुत बेसिक हो गया क्वेश्चन, अगर ये पॉइंट बच्चे को पता हो तो। ठीक, ये पॉइंट पता होना जरूरी है। आगे मैं दिखाऊंगा कि कैश फ्लो नॉमिनल दिया है, डिस्काउंट रेट रियल दिया है, तो आपको डिस्काउंट रेट को नॉमिनल करके फिर कैश फ्लो को प्रेजेंट वैल्यू करना है। बुक में क्वेश्चन नहीं है ऐसा, एक क्वेश्चन फ्रेम करके करेंगे लास्ट में, ठीक है। बस ये लाइन याद रहेगा, रियल है तो दोनों रियल होने चाहिए, डिस्काउंट रेट और कैश फ्लो, नॉमिनल है तो दोनों ही नॉमिनल होना चाहिए। एक रियल एक नॉमिनल है तो दूसरे को कन्वर्ट करेंगे ताकि दोनों को रियल में बनाएंगे या दोनों को नॉमिनल में बनाएंगे, फिर प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, ठीक। चलो इस क्वेश्चन में इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना आएगा, सिक्सटी लाख फिक्स एसेट में, twelve lakh working capital, seventy two lakh. Cash flow after tax, cash inflow दिया है बिफोर टैक्स, मैंने आपको पढ़ाया था बिफोर टैक्स का मतलब टैक्स तो घटाना है, पर इनफ्लो का मतलब डेप्रीसिएशन भी नहीं घटा हुआ है, नहीं तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स बोलता। तो पहले डेप्शन घटा दे, स्ट्रेट लाइन मेथड से कैसे निकलेगा? सिक्सटी लाख है, salvage value nil, life five years, PBT आया, लेस करेंगे टैक्स, पैट आएगा, फिर जोड़ देंगे डेप्शन, तो ये कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आएगा, करेक्ट। अच्छा, टैक्स किस रेट से है? थर्टी परसेंट करो। अच्छा, लास्ट में आएगा ना, टर्मिनल कैश फ्लो में क्या आएगा? तो सेल्वेज वैल्यू तो नील है, पोस्ट टैक्स भी नील ही आएगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन मेथड है तो ना तो टैक्स पेबल आएगी ना टैक्स सेविंग आएगी। ये डब्ल्यू डी बी मेथड होता ना और सेल्वेज वैल्यू नील होता तो टैक्स सेविंग आती, पोस्ट टैक्स करते, ठीक है। वर्किंग कैपिटल कितना रिलीज होगा? ट्वेल्व लाख जो लग रहा है वो रिलीज होगा, और क्या। एनपीबी निकालिए, पूछा क्या है हमसे? Advice company should accept the project calculating NPV in real terms. <coughs> NPV को रियल टर्म्स में निकालना है, नॉमिनल टर्म्स में बोलता तो, तो हमें नॉमिनल बनानी पड़ती, ठीक, पर वो बोलता नहीं। कैसे क्वेश्चन में पूछता है वो क्वेश्चन में दिखाऊंगा, करेंगे जब उस पॉइंट पे आएंगे, अलग से हमने हेडिंग लिख रखा है, ठीक है। तो आ जाओ जरा, PVF inflow minus PVF outflow. Inflow में क्या है? तो इनफ्लो में है ये आएगा कितने साल तक? पांच साल तक। जब कोई कैश फ्लो फाइव इयर्स तक सेम ही कैश फ्लो आए तो पांचों साल के प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर को जोड़ के इंटू कर सकता हूं, जिसको बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। बताओ, जोड़ना जरा, ये three point six zero six zero four आएगा, ठीक। जितना दिया है उसी को जोड़ना है, खुद से निकाल के राउंड अप करने की जरूरत नहीं है, आंसर मैच नहीं करेगा। अगर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया है उसको यूज करना है, ठीक। लास्ट में भी आएगा ना ट्वेल्व लाख, ये तो पांचवें साल के एंड में आएगा तो पांचवें साल के फैक्टर से इंटू होना चाहिए। Present value of outflow, outflow कितना है सेवेंटी टू लाख। चलिए ये आएगा, ठीक है, एनपीवी। और क्या लिखेंगे, एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं, बिल्कुल करना चाहिए। अच्छा एक बार जोड़ो तो क्या आ रहा है, eight nine three plus zero point seven nine seven plus zero point seven one two plus zero point six three six plus zero point five six seven, five आ रहा है, फाइव आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, फाइव आ रहा है तो फाइव कर लो। फिर आंसर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, आपको जो दिया है ना उसी को यूज करना है, ठीक है। और एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट क्या करनी चाहिए, एक्सेप्ट। डिसीजन लिखोगे, since NPV is positive project should be accepted, correct. आइए जरा फटाफट से आ जाओ।
ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। <coughs> ठीक, मैं फटाफट से आप लोगों को समझा देता हूँ। फाइव मार्क्स में आया था, हमें अभी यहाँ नहीं भी करेंगे तो चलेगा, पर बस एक फटाफट से ओवरव्यू दे देता हूँ। क्या बताना है मुझे बस वो ध्यान रखना। कॉस्ट ऑफ मशीन है, लाइफ है, रेसिड्यूअल वैल्यू है, तो डेप्शन बताएगा कोई मुझे? Two lakh fifty thousand divide by eight, depreciation तो आएगी thirty one thousand two hundred fifty, correct. उसके बाद ये रहा प्रोडक्शन, सेल्स है एंड वेरिएबल कॉस्ट, तो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट थ्री, तो टोटल कंट्रीब्यूशन हर एक साल का आएगा थ्री इंटू वन लाख थ्री लाख, ठीक है। एनुअल फिक्स कॉस्ट ये तो हर एक साल घटेगी, एक्सक्लूडिंग डेप्शन, यानी कि डेप्शन घटाना है, इसमें डेप्शन अभी इंक्लूड नहीं है। अब हर एक साल देखो डेप्शन सेम है, एनुअल फिक्स कॉस्ट सेम है, कंट्रीब्यूशन सेम है, तो हर एक साल का अभी तक तो डेटा सेम है। फर्स्ट ईयर में एक खर्चा होगा ट्वेंटी थाउजेंड का एडवर्टीजमेंट पे, <coughs> ठीक, in addition to annual fix cost, यानी कि इस खर्चे में वो नहीं जुड़ा है, इसके एडिशनल है। और फिफ्थ ईयर में भी एक खर्चा होगा थर्टी थाउजेंड, तो यानी कि सिर्फ फर्स्ट ईयर और फिफ्थ ईयर में थोड़ा सा कैश फ्लो चेंज आएगा, correct. Cost of capital twelve percent है। इग्नोर टैक्सेशन, टैक्स अगर इग्नोर कर दे तो इस डेप्रिसिएशन निकालने का कोई मतलब है? मुझे कोई बताए? नहीं। डेप्शन घटाऊंगा और लास्ट में डेप्शन पैट के बाद जोड़ता हूँ। पैट तो टैक्स तो है ही नहीं, जब टैक्स ही नहीं है तो डेप्रिसिएशन पे टैक्स क्या बचेगा, तो घटाने की जरूरत नहीं, जोड़ने की जरूरत नहीं, कैलकुलेशन छोटा हो जाएगा। फिर आप कैश फ्लो आफ्टर टैक्स जब निकालोगे तो देखो ये तो है ईयर वन का, दो से लेके चार तक सेम ही है, फिर ईयर फाइव अलग है, फिर सिक्स से लेके एट तक सेम है, करेक्ट। कंट्रीब्यूशन हर एक साल थ्री लाख है। फिक्स कॉस्ट देखिए जरा वन लाख का है ना, डेप्शन घटता है, फिर बाद में आफ्टर टैक्स करके डेप्शन जोड़ते हैं। टैक्स जब इग्नोर करना है तो डेप्रिसिएशन घटाने की और वापस से जोड़ने की कोई जरूरत नहीं, सेम ही अमाउंट फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं <coughs> पड़ेगी। जितना घटा रहे हो नीचे उतना ही जोड़ोगे, तो नहीं भी करोगे तो चलेगा। फिर क्या करना है, एडवर्टीजमेंट पहले साल में कितना है खर्चा, ट्वेंटी थाउजेंड, इन सालों में है नहीं, और फिफ्थ ईयर में थर्टी थाउजेंड। और ये जो आया ना, यही क्या है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। कोई मुझे बताएगा कितना आएगा? One lakh eighty thousand, two lakh, ये भी टू लाख, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड।
पहले साल में वन लाख एटी आएगा, दूसरे तीसरे और चौथे साल में टू लाख आएगा, पांचवें साल में वन सेवेंटी आएगा, फिर सिक्स सेवन एट तीन साल सेम कैश फ्लो है टू लाख आएगा। सेल्वेज वैल्यू कुछ है नहीं तो इनका प्रेजेंट वैल्यू किया और आउटफ्लो घटा दिया तो आ जाएगा एनपीवी। ठीक, पूछा क्या है, नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड से बताइए, एडवाइस करिए प्रोजेक्ट करे कि ना करे। इसमें ये सारों के सारे को अलग अलग ईयर में करके प्रेजेंट वैल्यू <coughs> निकाल सकते हैं, या फिर टेक्निक क्या है, टू से फोर तक का एक साथ कर सकते हैं। Cash flow after cash flow year लिखोगे यहाँ पे, अभी जैसे मैंने कराया था, ईयर लिखोगे वन। अब एक तो तरीका है टू थ्री ऐसे लिखे, वन का कैश फ्लो अगर देखोगे तो वन लाख एटी है, टू से लेकर फोर तक टू लाख है तो इसमें भी टू लाख, इसमें भी टू लाख ऐसे करें, या फिर अगर आपको शॉर्टकट करना है तो इतना करने की जरूरत नहीं, टू से फोर तक का सेम है ना, टू लाख लिख लो, फाइव और फिर सिक्स से एट तक सेम है, करेक्ट। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर पहले साल में तो यही डालोगे जीरो पॉइंट एट नाइन थ्री, ये क्या है टू टू फोर, दो तीन और चार साल का, तो year two year three year four का ये रहा प्रेजेंट वैल्यू, सीधा जोड़ के लिख दो। ईयर फिफ्थ का ये देखो जीरो पॉइंट फाइव सिक्स सेवन, ये क्या है सिक्स सेवन एट का, इनका एक साथ लिख दो, यहाँ पे करो प्रेजेंट वैल्यू और आउटफ्लो घटा देना, सिंपल। तो ताकि पूरे एक एक करके कर सकते हैं या फिर सीधा ही कर सकते हैं। जहां पे बोला इग्नोर टैक्स यानी कि टैक्स नहीं है, वहां पे डेप्शन घटाने और जोड़ने की कोई जरूरत नहीं, बस ये कैलकुलेशन का स्टेप बढ़ाएगा, अमाउंट सेम ही आएगा। <coughs> बढ़िया क्वेश्चन कराता हूँ आप लोगों को, चलो कोई नहीं, इसके बाद करते हैं ये। चलो क्वेश्चन को आप लोग मार्क करो, इंपॉर्टेंट अच्छा क्वेश्चन है ये, कंसेप्ट क्लियर होने वाला। मई दो हज़ार बाईस में टेन मार्क्स में आया हुआ क्वेश्चन है, क्या मार्क करना है, इंपॉर्टेंट।
Alpha limited is manufacturer of computer, हम क्या बनाते हैं? Computer. It want to introduce artificial intelligence while making computer. अभी हो सकता है कि एआई का बहुत सारा आ गया तो हम एआई को यूज करना चाहते हैं कंप्यूटर बनाने में। Estimated annual saving from introduction of AI. अब देखो एआई को अगर हम यूज करते हैं तो एआई में पैसा तो लगेगा, पर उसकी वजह से पैसा बचेगा भी, एनुअल सेविंग, ये हमारे लिए एक प्रकार का रेवेन्यू है, ठीक। कितना? Reduction of five employ, AI के आने से पाँच एम्प्लॉय रिड्यूस हो जाएँगे जिनकी सैलरी इतना था, थ्री लाख एक का था पर एनम इंटू फाइव, पंद्रह लाख, थ्री लाख तो बचेगा। Production delay cause by inventory problem, ये भी बचेगा। रिडक्शन इन लॉस सेल, कई बार सेल कर नहीं पाते थे क्योंकि बना नहीं पाते थे समय पे। <coughs> टाइमली बिलिंग की वजह से इतनी पैसे बचेगी। तो टोटल सेविंग पता है कितना होगा उस एआई को इंट्रोड्यूस करके? बताओ, fifteen lakh plus three lakh plus two lakh fifty thousand plus two lakh, twenty two lakh fifty thousand saving हो रहा है, correct. It purchase the system for installation of artificial intelligence twenty lakh. अब जरा इन्वेस्टमेंट देखिए, कह रहा है ट्वेंटी लाख का हमने सिस्टम परचेज किया है जिसमें एआई इंस्टॉल होगा, एंड इंस्टॉलेशन चार्ज लगेगा वन लाख, इंस्टॉलेशन चार्ज लगेगा एक लाख, इक्कीस लाख हो गया, ठीक। इंस्टॉलेशन चार्ज भी एसेट के कॉस्ट में कैपिटलाइज होता है, पता है आपको। Eighty percent of the purchase price, purchase price कितना है? टू लाख। क्या टू लाख ट्वेंटी वन लाख तो नहीं है, ट्वेंटी लाख है purchase price. Total purchase cost नहीं बोला है, सिर्फ परचेज प्राइस का एटी परसेंट यानी कि sixteen lakh paid in the year of purchase, जिस दिन परचेज करे उस साल में पे किया, रिमेनिंग जो है वन ईयर आफ्टर। ये टोटल इतना खर्चा तो हुआ जिसमें से twenty percent of purchase price next year पे हुआ है, एक साल बाद फोर लाख का, यानी कि सिक्सटीन लाख का कंप्यूटर जो खरीदे वो प्लस इंस्टॉलेशन एक लाख, ये सेवेंटीन लाख अभी अभी लगेगा हमें पैसा ईयर वन में, और जो twenty percent of the <coughs> purchase price है वो क्या नेक्स्ट ईयर। देखो एट्टी परसेंट परचेज प्राइस का तो इस बार पे करना है, ट्वेंटी परसेंट नेक्स्ट ईयर, और इंस्टॉलेशन तो इसी बार लगेगा ना, अभी इंस्टॉल कराएँगे तो।
तो 21 लाख का इनिशियल इन्वेस्टमेंट में से 17 लाख ऐसा है जो आपको टी जीरो यानी कि प्रेजेंट में इनकर्ड करनी पड़ेगी, एंड 4 लाख ऐसा है जो आपको एक साल बाद इनकर्ड करनी पड़ेगी। However operation of new system require 2 computer specialist with annual salary of 5 lakh, यानी कि दो का हो गया 10 लाख। सेविंग तो हो रही है 22 लाख की, लेकिन हमें दो लोग भी चाहिए ऑपरेट करने के लिए जिसमें 10 लाख खर्चे भी लगेंगे। मेंटेनेंस कॉस्ट, ये जो है operating annual operating and maintenance cost 5 साल का दिया है, पेएबल इन एडवांस, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके बारे में जरा समझते हैं। नोट लिख लेना, नोट, अगर कोई इनकम या कोई एक्सपेंस एडवांस में रिसीव होती है या पे होती है तो क्या करेंगे। इफ, पहले एक्सपेंस का समझाता हूँ, इनकम का तो जस्ट सेमी एक्सपेंस के लॉजिक से इनकम आप समझ सकते हो। If any expense is payable in advance, ये मान लो पहला साल है, <coughs> ठीक, 30,000 मैंने एडवांस में पे किया का मतलब क्या होता है, आज ही पे कर दिया, लेकिन जब साल के एंड में बैलेंस शीट पीएल बनाऊंगा तब मैं इस खर्चे को डालूंगा, साल के एंड में ही ये खर्चे का टैक्स बेनिफिट मुझे मिलेगा। टैक्स बेनिफिट तो ईयर कंप्लीट होने के बाद ही क्लेम कर सकता हूं ना। जब मैं टैक्स पे करने जाऊंगा, खर्चा तो मैंने आज कर दिया, पर टैक्स बेनिफिट मुझे कब मिल रहा है, एक साल बाद। यानी कि यहाँ पे ये 30,000 पे जो टैक्स शील्ड है ना, टैक्स बेनिफिट है, वो एक साल बाद मिलेगा। याद रहेगा। होता क्या है, आउटफ्लो हो जाता है एट टी जीरो, आज ही पैसा देना पड़ गया एडवांस की वजह से, लेकिन उस खर्चे का टैक्स बेनिफिट जो है साल के अंत में मिलेगा। Tax benefit at T one first year के एंड में मिलेगी। इन सच केस दो तरीके से ट्रीटमेंट कर सकते हैं, टू ट्रीटमेंट, आपको जो सुइटेबल लगे आपको एग्जाम में करना है। <laughs> अब दो मैं लिख तो रहा हूं, कोई एक ही फॉलो कर दूंगा कि आपको याद हो जाए। पहला ट्रीटमेंट क्या है, फर्स्ट अप्रोच, ध्यान से सुनना।
Deduct as expense at T zero T one. First year के जो कैश फ्लो निकालेंगे उसमें खर्चा दिखाएंगे, ठीक। एड बैक आफ्टर पैट, <coughs> इससे होगा क्या, ये स्टेप से क्या हुआ, टैक्स बेनिफिट मिल गई मुझे। किसी को खर्चा दिखा दिया और पैट आ गया तो टैक्स बेनिफिट मिल गई, वापस से उसको जोड़ दीजिए, यानी कि आउटफ्लो अभी हुआ नहीं। कैसे डेप्रीसिएशन में, डेप्रीसिएशन एज खर्चा दिखाते हैं, आफ्टर टैक्स होने के बाद वापस से जोड़ देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, डेप्शन घटा नहीं, सिर्फ टैक्स बेनिफिट मिल गया, करेक्ट। तो आप वो करिए जैसे डेप्शन को करते थे, मैं लिख दूं इमेजिन डेप्शन, डेप्रीसिएशन में यही नहीं करते थे। मान लो सिर्फ टैक्स बेनिफिट देना है किसी का, क्या करना है, उसको एज खर्चा दिखा दो, आफ्टर टैक्स हो जाए तो वापस से जोड़ दो। लेकिन आउटफ्लो तो हुआ है, हुआ कब है, साल के अंत में नहीं, टी जीरो पे हुआ है। तो अब थर्ड केस में क्या करेंगे, so outflow at T zero, ठीक। यहां पे खर्चा दिखा के पैट निकाल लिया, वापस से जोड़ दिया, तो टैक्स बेनिफिट तो मिल गई। एक साल के बाद का जो ईयर वन का कैश फ्लो होता है वो क्या होता है, फर्स्ट ईयर के एंड में, पर ये गया तो टी जीरो पे है ना, तो टैक्स बेनिफिट दे दिया यहाँ पे, अब टी जीरो से घटा दीजिए, टी जीरो पे आउटफ्लो दिखाना है आपको, सो आउटफ्लो एट टी जीरो। दूसरा तरीका है, ये ना करके डेप्शन में क्या करते थे, add tax benefit after PAT, खर्चा घटाओ ही मत, सीधा नीचे टैक्स शील्ड जोड़ दो और ये कर दो, ये तो सेम ही रहेगा ना, आउटफ्लो तो आपको दिखानी पड़ेगी। अभी ये क्वेश्चन कराता हूं तो लॉजिक क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। <coughs> ठीक है, ये क्वेश्चन करेंगे, सारा लॉजिक क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। चलिए इस क्वेश्चन में सबसे पहले इनिशियल इन्वेस्टमेंट लिखते हैं। घबराओ मत, बहुत आसान है, जब क्वेश्चन कराऊंगा तब समझ में आएगा, थ्योरेटिकली बोलने पे तो चीजें कितना ही समझ में आती है। Purchase price 20 lakh plus installation.
21 लाख, इसमें से 70 लाख आज ही पे होगा, payable at T zero, T zero का मतलब प्रेजेंट में, टी वन का मतलब एक साल बाद, and 4 lakh payable at T one. बताइए डेप्रीसिएशन बोल रहा हूं तो बताओ सिर्फ परचेज प्राइस पे डेप्शन मिलता है क्या? नहीं, इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी कैपिटलाइज होता है कॉस्ट में, और डेप्रीसिएशन टोटल 21 लाख पे मिलेगा। कोई सेल्वेज वैल्यू है? नहीं। लाइफ कितनी है? 5 इयर्स, करेक्ट। 4,20,000 आया cash flow after tax. Year लिखेंगे 1 2 3 4 5। सेविंग टोटल में 22,50,000 की सेविंग हो रही थी। बारी बारी भी लिख सकते हो, मैं सीधा ही लिख रहा हूँ, ठीक है। उसमें एम्प्लॉय कॉस्ट था एक 10 लाख का, तो नए 2 लाख लोग रखना पड़ेगा ना जिनकी सैलरी 10 लाख होगी, उस एआई वाली कंप्यूटर को चलाने के लिए भी, करेक्ट। उसके बाद डेप्शन घटेगा, खर्चे पे तो एडवांस में हो रहा है पर टैक्स बेनिफिट तो साल के अंत में ही मिलेगा ना। तो मैंने क्या बोला, पहले खर्चा लिख लो, आफ्टर पैट जब प्रॉफिट निकल जाए तो वापस से जोड़ देना, तो टैक्स बेनिफिट हो जाएगा। तो पहले खर्चे लिखते हैं। मेंटेनेंस कॉस्ट कितना है, 2 लाख 180, 160, 120, 140। करेक्ट। यह है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, इसमें से टैक्स घट जाएगा तो यह आएगा पैट।
और इसमें डिप्सन जुड़ जाएगी, प्लस मेंटेनेंस कॉस्ट भी जुड़ जाएगा। पहले घटाया बाद में जोड़ दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ? <coughs> मेंटेनेंस कॉस्ट पहले घटाया बाद में जोड़ दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि टैक्स बेनिफिट मिल गई और मेंटेनेंस कॉस्ट अभी घटा नहीं है, सिर्फ टैक्स बेनिफिट मिला है। जैसे डेप्रीसिएशन में पहले घटाते थे बाद में जोड़ देते थे, इसका मतलब क्या हुआ, डेप्रीसिएशन का आउटफ्लो नहीं दिखाना था तो बाद में जोड़ दिया और टैक्स बेनिफिट भी मिल गई। पर हमें मेंटेनेंस को आउटफ्लो दिखाना तो है, अलग ईयर में दिखाना है, तो पहले मैं टैक्स बेनिफिट दे दूं। टैक्स बेनिफिट कैसे मिलता है, खर्चे दिखाओ और नीचे लाके जोड़ दो, तो सिर्फ उस पर टैक्स बेनिफिट मिल जाएगी, करेक्ट। मुझे कोई बताएगा क्या ये लेस मेंटेनेंस? चलो अब ये समझाने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे और स्पेस कर लेते हैं, पहले साल को देखते हैं, ठीक है। Twenty two lakh fifty thousand minus ten lakh minus four lakh twenty thousand minus two lakh. Tax rate कितना है, थर्टी परसेंट, तो पैट कितना आएगा, डेप्शन कितना जोड़ना है, मेंटेनेंस कॉस्ट कितना घटा था टू लाख, तो वापस से जोड़ दो। अब हुआ क्या, ऊपर घटाया नीचे जोड़ दिया, इससे मेंटेनेंस कॉस्ट पे टैक्स बेनिफिट मिल गई। ये सेम वैसे ही किया जैसे डेप्शन पे किया, लेकिन <coughs> डेप्शन को तो पे नहीं करना था, मेंटेनेंस कॉस्ट तो पे करना है ना। हाँ जी पे करना है, कितना करना है बताओ। ये तो पहले साल का, ये तो साल के शुरू में ही पे हो रहा है ना, आज ही पे हो रहा है। साल के अंत में पता है कौन सा पे होगा, ये पे होगा। टू ईयर का मतलब होता है ईयर टू के स्टार्टिंग का मतलब होता है ईयर वन के एंड, तो वन एटी पे होगा मेंटेनेंस कॉस्ट, एक्चुअल में वन एटी कैश फ्लो गया। समझ में आ रहा है? तो देखो जरा ये, ठीक है। अब एक और बात याद रखो, तो सर ये जो मेंटेनेंस कॉस्ट है जो अभी अभी पे हुआ है, ईयर वन में पे करना है लेकिन स्टार्टिंग में ही, ये भी तो दिखानी पड़ेगी। ये इस कैश फ्लो में दिखेगा, प्रेजेंट कैश फ्लो जो टी जीरो पे खड़ा है आज के डेट में जो है वो अभी कितना पे होगा, दो लाख।
ठीक, यानी कि अभी पे होगा दो लाख, इस दो लाख का टैक्स बेनिफिट मिलेगा साल के अंत में, इसलिए दो लाख पे टैक्स बेनिफिट यहाँ दिया मैंने, ठीक, दो लाख को घटाया, पर ये तो पे नहीं होगा ना साल के अंत में, ये तो पे हो चुका है स्टार्टिंग में ही, तो वापस से जोड़ भी दिया। और साल के अंत में क्या पे होगा, फर्स्ट ईयर के एंड में, जो सेकेंड ईयर के स्टार्टिंग में पे करना है ये। तो इसी को देखो मैंने क्या लिखा है, सुनना जरा ध्यान से। मैंने लिखा है deduct as a expense at T zero. जैसे कि हमारे केस में पहले साल का खर्चा क्या था, टू लाख, करेक्ट, तो इसको एज अ खर्चा डिडक्ट करेंगे टी वन में पहले साल में। Add back after profit, PAT निकालने के बाद वापस जोड़ दीजिए, इससे टैक्स बेनिफिट मिल जाती है, correct. So as a outflow at T zero, और आउटफ्लो कब शो करना है, टी जीरो पे शो करना है। तो दो लाख को देखो मैंने क्या किया, <coughs> दो लाख पे टैक्स बेनिफिट निकालना हो तो ईयर वन के कैश फ्लो में दिखाया था, क्योंकि उसका टैक्स बेनिफिट तो साल के अंत में मिलेगा, पर पे करना हो तो फर्स्ट में पे किया। एक लाख अस्सी का करना हो तो देखो टैक्स बेनिफिट देना हो तो ईयर अंत में, पर पे करना था तो स्टार्टिंग में ही पे कर दिया। ये करना है बस, आपको याद कर लीजिए, ठीक है। लॉजिक भी समझा दिया मुझे, थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा कैसे करनी पड़ेगी। दूसरा अप्रोच मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, दूसरा अप्रोच तो थोड़ा और आप लोगों को कठिन होगा, ये ज़्यादा बेहतर है क्योंकि डेप्रिसिएशन भी मैं इसी मॉडल से आप लोगों को करा रहा हूँ। पहले खर्चे घटा दो, फिर वापस से जोड़ दो, फिर आउटफ्लो घटा दो। ईयर वन में क्या दिखेगा बताओ, खर्चे ईयर वन के है ना, वापस से जोड़ देना है उसको, पर आउटफ्लो कौन सा घटेगा, ईयर वन का नहीं, ईयर टू का आउटफ्लो घटेगा। यही आपको ध्यान रखना है क्योंकि एडवांस में पे हो रहा है। ईयर वन के एंड में क्या पे होगा, सेकेंड ईयर का जो पेमेंट है वो स्टार्टिंग में पे होगा, सेकेंड ईयर के स्टार्टिंग में, जो कि ईयर वन का एंड है, ठीक। चलो जरा फटाफट से कर लो। तो यहाँ लिख लो टू लाख वन एटी, यहाँ पे वन सिक्सटी आएगा, वन फोर्टी, वन ट्वेंटी, ठीक है। चलो जरा करो फटाफट से।
टैक्स लिख लेना आप, टेप्सन जोड़ोगे, फिर वापस से जो घटाए हो मेंटेनेंस कॉस्ट वो जोड़ोगे, ये आ गया। और घटाओगे कौन सा बताओ, सेकेंड ईयर का मेंटेनेंस कॉस्ट घटाओगे क्या? नहीं, सेकेंड ईयर के अंत में तो थर्ड ईयर वाला एडवांस पे करनी पड़ेगी, वो घटाओगे। ठीक है, करिए फटाफट से। लास्ट ईयर का देख लो, यहाँ पे कुछ भी पे नहीं होगा, ऑलरेडी पे हो चुका है एडवांस में। अभी ये क्लेम कर रहे हैं, पे तो शुरू में ही हो गया है, यानी कि यहाँ पे पे हो चुका है। ठीक, अब देखिए calculation of NPV year 0 1 2 3 4 5, cash flow आपको पता है जीरो ईयर पे भी 2 लाख दिखाना है आपको cash flow. Present value factor zero year पे तो 1 होता है, इसका तो 2 लाख का प्रेजेंट वैल्यू 2 ही लाख आएगा ना। ये देखो 881, 895, 909, 9 लाख 23,000, 10 लाख 37,000।
प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर देखो कितना परसेंट है डिस्काउंट रेट, 15%, तो हमें 15% का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर देखना है जो कि है 870। करो फटाफट से। ये क्या है, पीवीएफ इनफ्लो, इसमें से क्या घटता है, पीवीएफ आउटफ्लो, तो क्या आएगा एनपीबी। बताओ आउटफ्लो 17 लाख तो अभी करनी है, 4 लाख का पेमेंट एक साल बाद करना है, एक साल बाद का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर क्या है, ये रहा 870, इतना आएगा 836557।
ठीक है, चलिए पूछा क्या था, पूछा है evaluate the project by using NPV. तो एनपीवी के अनुसार कर लिया और क्या डिसीजन देंगे कि हाँ प्रोजेक्ट एक्सेप्टेबल है। और पीआई भी पूछा है, तो जरा पीआई को भी निकाल ले। अगर दूसरे में पीआई करोगे तो अब कुछ बच्चे हो सकते हैं <coughs> जो जो ऊपर दो लाख का कैश फ्लो था ना, इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो उस केस में बताओ पीआई डिफरेंट आएगा कि नहीं आपका, बिल्कुल डिफरेंट आएगा। तो ऐसा नहीं करना, कैश फ्लो को अलग लेना है और आउटफ्लो को अलग लेना है, क्योंकि यहाँ पे जब बनेगा present value of inflow divide by present value of outflow, तो पीआई पे फर्क पड़ेगा, एनपीवी पे फर्क तो नहीं पड़ेगा। 1.408, ठीक, राउंड अप कर दिया हमने। चलो यहाँ पे हमने एक क्वेश्चन छोड़ा है ना, इसको करते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है, टेन मार्क्स में आया हुआ क्वेश्चन है, जैन 21 में। दो मशीनें हैं, ओरिजिनल कॉस्ट दिया है, लाइफ दिया है, सेल्वेज वैल्यू नील दिया है, company provide depreciation under straight line method, ठीक है, और इनकम टैक्स रेट जो है वो थर्टी परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंटिंग फैक्टर दिया है, and net profit before depreciation and tax, यानी कि अभी डेप्शन भी नहीं घटा है, टैक्स भी नहीं, तो पहले डेप्रिसिएशन घटाएंगे फिर टैक्स घटाएंगे, वापस से डेप्शन जोड़ देंगे। मशीन ए एंड बी का दे रखा है, एनपीवी पूछा है, डिस्काउंटेड पीवी पूछा है, पीआई पूछा है, ठीक है, पूछा है, बताइए purchase of which machine is more beneficial under discounted payback method, NPV method, तीनों मेथड से बताओ बारी बारी करके। मैं तीनों चीज मशीन ए का निकाल देता हूं और मशीन बी का आप करना ये होमवर्क, क्योंकि ए का जैसा है बी का तो लगभग सेम आएगा, बस कैश फ्लो अलग होगी, ठीक। <laughs> चलिए बच्चे, आप में से कितने बच्चों को पिछले क्वेश्चन में ये डाउट था, मैं जरा एक बार और एक्सप्लेन कर दूं। अगर कैश फ्लो में घटाना है, आउटफ्लो कब हुआ है ये ये बताओ, पहले आउटफ्लो देख लेते हैं, ध्यान से सुनना जरा। टू लाख पहले साल का खर्चा तो है पर साल के स्टार्टिंग में पे करना है, तो ये टी जीरो यानी कि कैश फ्लो अभी जो प्रेजेंट है यहाँ घटेगा। सिमिलरली आप घटाने वाला तो समझ गए ना, कैश आउटफ्लो कब होगा।
ये होगा टी जीरो पे, ये होगा भले ही सेकेंड ईयर का खर्चा है, सेकेंड ईयर के स्टार्टिंग में ही पे करनी पड़ेगी, यानी कि फर्स्ट ईयर के एंड में, जिसको टी वन बोलते, टी वन पे, T two, T three, T four, ये तो आउटफ्लो है। पर इनकी जो टैक्स बेनिफिट है ना, टैक्स बेनिफिट ये देना है उसी साल में जिस साल में ये हुए हैं। तो आउटफ्लो घटाना है नीचे टैक्स, ठीक। टैक्स बेनिफिट देने के दो तरीके, घटा दो ऊपर पैट से पहले, ठीक, और पैट करने के बाद जोड़ दो तो टैक्स बेनिफिट मिल गया। दूसरा तरीका क्या है, पैट निकालने के बाद इन पे जो टैक्स रेट लगेगा, एक्सपेंस इनटू टैक्स रेट, तो टैक्स बेनिफिट आ जाएगा, उतना बस जोड़ दो। दोनों में से जो तरीका आपको सुटेबल हो वो तरीका करिए, ठीक। ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है कि कोई खर्चा है, पेमेंट स्टार्टिंग में हो रही है, पर खर्चे तो आप क्लेम करोगे साल के अंत में, तो टैक्स बेनिफिट जिस जिस साल का खर्चा है उसी साल मिलेगा। टैक्स बेनिफिट देने का दो तरीका, पैट निकालने के बाद टैक्स शील्ड जोड़ दीजिए या फिर ऊपर घटाओ और नीचे वापस लाके जोड़ दो, तो इससे सिर्फ टैक्स बेनिफिट का इंपैक्ट आता है। आउटफ्लो घटाना है तो आउटफ्लो घटाते टाइम एक साल पहले आउटफ्लो घटेगा, क्यों, एडवांस में पे कर रहे हैं ना, इतना बस याद रखोगे। चलो इस क्वेश्चन में अगर हम मशीन ए का करें, मशीन ए का, तो ध्यान से देखो डिप्रिसिएशन कितना आएगा, कितना है मशीन ए का, eight lakh minus salvage value zero divide by four, two lakh per annum आया, two lakh per annum depreciation आया। कैश फ्लो आफ्टर टैक्स निकालना हो तो देखो जरा, चार साल है ना, चारों साल का दे रखा है, year one two three four. Profit before tax है क्या, नहीं, before depreciation and tax, profit before depreciation tax कितना है, two lakh thirty, two lakh forty, two lakh twenty, five lakh sixty, ठीक। क्या घटाएंगे, लेस डिप्रिसिएशन, तो ये आएगा पीबीटी लेस टैक्स, ये आएगा पैट, ऐड कर देंगे वापस से डेप्शन, ये क्या आएगा, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स।
बताओ, डेप्शन टू लाख है, थर्टी थाउजेंड आया, टैक्स कितना है, थर्टी परसेंट है, नाइन थाउजेंड टैक्स कटेगा, ट्वेंटी वन थाउजेंड आएगा, टू लाख डेप्शन वापस से जोड़ दो, टू लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड आएगा। सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर में बताओ, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड आएगा, सिक्स थाउजेंड डेप्शन आएगा, फोर्टीन थाउजेंड। ठीक, अब देखो एनपीवी निकालते हैं, ईयर लिख लो one two three four, cash flow लिख लो two lakh twenty one, two lakh twenty eight, two lakh fourteen thousand, four lakh fifty two thousand. Present value factor लिख लो, प्रेजेंट वैल्यू लिख लो, बताइए प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कितना है, zero point eight nine three, zero point seven nine seven, तो ये प्रेजेंट वैल्यू। अब देखो डिस्काउंटेड भी निकालना है ना पे बैक पीरियड, तो कुमुलेटिव भी करनी पड़ेगी अपने को, तो यहाँ पे कुमुलेटिव का एक टेबल बना दो, कुमुलेटिव प्रेजेंट वैल्यू। चलो जरा करके देखते हैं।
ठीक, क्यूमुलेटिव करो, ये तो one ninety seven three five three आएगा। दूसरे साल में पहला और दूसरे साल का कैश फ्लो जब जुड़ेगा ये जोड़ दो, थर्ड ईयर में ये जोड़ दो, थोड़ा ये यहाँ पे हो गया, ठीक है। थर्ड ईयर में five thirty one four thirty seven, fourth year में, ठीक। जब ये क्यूमुलेटिव है तो चारों साल का जोड़ोगे तो ऐसे भी एनपीवी कैसे निकलता है, पीबीएफ इनफ्लो जो कि है ये इतना ही आएगा, सारे को जोड़ोगे तो यहाँ पे भी जोड़ोगे इतना ही तो आएगा, माइनस पीबीएफ आउटफ्लो एट लाख। पीआई अगर निकालना हो तो देखो क्या क्या पूछा है, पीआई भी पूछा है ना, ये तो अपना पहला एनपीवी आया ये रहा, ठीक। पीआई देखिए ये कैसे होता है, PBF inflow divide by PBF outflow. ये सारे फॉर्मूले का लॉजिक हमने पास्ट में डिस्कस कर लिया है, ठीक है। थर्ड नंबर, अगर कोई मुझे बोले डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड, सीधा मैं निकाल सकता था पर फॉर्मूला लिखूंगा। क्यों लिखूंगा? क्योंकि आपको याद करवाना है। क्या है formula? Lower range plus deficiency. <coughs> Deficiency का मतलब क्या था? कितना कॉस्ट और रिकवर करना है लोअर रेंज तक कितना हो चुका, divide by cash flow after tax in upper range. अब यहाँ पे डिस्काउंटेड लेना है आपको अपर रेंज। बताओ आठ लाख, आठ लाख कब तक रिकवर हो रहा है? तीसरे साल तक तो नहीं हो रहा, चौथे साल में आठ से ज्यादा ही हो रहा है, यानी कि तीन और चार के बीच में। ये है लोअर रेंज, ये है अपर रेंज, करेक्ट। तो बताओ लोअर रेंज कितना है? थ्री इयर्स प्लस डिफिशियंसी, मतलब कितना और रह रहा है लोअर रेंज में, कितना कर लिया? Five lakh thirty one thousand four hundred thirty seven, eight lakh में से, तो eight lakh minus five thirty one four four thirty seven कितना रह रहा है?
थ्री सिक्सटी एट इतना रह रहा है, ठीक। एक बारी ऐड करो वापस से, one ninety seven three five three plus one eight one seven one six plus one five two three sixty eight, ठीक है, माइनस एट लाख अगर करेंगे तो ये इतना नहीं, ये आ रहा है टू सिक्सटी एट, ठीक। ये है डिफिशियंसी, कैसे निकला, एट लाख में से लोअर रेंज का क्यूमुलेटिव हटा के, divide by discounted cash flow in upper range, discounted payback के लिए डिस्काउंटेड कैश फ्लो लेना है two eighty seven four seventy two. अब ईयर्स में लिखना हो तब भी लिख सकते हैं, मंथ में लिखना हो तब भी लिख सकते हैं। ईयर्स में लिखना हो तो इसको डिवाइड करिए two eighty seven four seventy two, तो ये आ रहा है जीरो पॉइंट नाइन थ्री, इसमें ऐड करो तो थ्री पॉइंट नाइन थ्री ईयर्स आ जाएगा। और मंथ में लिखना हो तो थ्री ईयर्स तो है ही, इसको जो भी डिवाइड करके आ रहा है zero point nine three four two, उसको इंटू ट्वेल्व कर दो तो मंथ में कन्वर्ट हो जाएगा, अगर ईयर में है तो इलेवन पॉइंट टू वन मंथ, ठीक। दोनों में <coughs> दोनों में से कोई सा भी अप्रोच लिखो, टोटल फिगर ईयर में या फिर ईयर और फ्रैक्शन मंथ में, कोई दिक्कत नहीं, मार्क्स सेम ही मिलना है आप लोगों को, ठीक है। बी का आप बना लेना और डिसीजन दे देना। चलिए, ये जो क्वेश्चन है ये स्पेशल केस में है अपना, if only cost information is given. ये हमने अभी पढ़ा नहीं है, मैंने आपको पढ़ाया नहीं है तो ये अभी नहीं करेंगे। सिर्फ कॉस्ट इन्फॉर्मेशन का क्वेश्चन है, होना तो चाहिए स्पेशल केस वाले कॉलम में, यहाँ पे आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं। आओ जरा इस क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछते रहता है, ठीक। टेन मार्क्स में बहुत समय हो गया, क्या पता पूछ दे। अब इसका मिलता जुलता सिमिलर क्वेश्चन आपको नीचे भी दिख जाएगा जो कि पास्ट ईयर में आया है, सिर्फ फिगर वगैरह चेंज करके, ठीक। अगर आपको याद हो तो देखो, annual cash flow, useful life, salvage value, IRR, PI दिया है, जहाँ पे ये कितना है one point zero six four. Similar question दिखाता हूँ।
यही है annual cash flow, useful life, IRR, profitability index, salvage value. Even PI का वैल्यू सेम ही है, ये वहां पे <laughs> ट्वेल्व परसेंट है, ये फोर ईयर सेम है। तो कहने का मतलब ये है कि मिलता जुलता क्वेश्चन आया होता है। ये एडिशनल क्वेश्चन में मैंने दे रखा है, अगर एक क्वेश्चन मैं करा रहा हूं तो उसका सिमिलर वर्जन क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। आओ जरा कहाँ गया ये क्वेश्चन जो हम कर रहे हैं वो आपके बुक का क्वेश्चन है, इंस्टीट्यूट का। एनुअल कैश इनफ्लो दिया है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स कहने का मतलब। यूजफुल लाइफ दिया है, सेल्वेज वैल्यू जीरो है। आईआरआर का मतलब क्या होता है, एक्चुअल रेट ऑफ रिटर्न क्या है प्रोजेक्ट में। अगर कैश फ्लो को आईआरआर के रेट से प्रेजेंट वैल्यू करे और आउटफ्लो घटाए तो एनपीवी जीरो आएगा। आईआरआर ऐसा रेट है जिस रेट पे एनपीवी निकालोगे तो जीरो आएगा, ये चीज मैंने आपको पढ़ा रखा है, करेक्ट। और पीआई है, पीआई से रिलेटेड भी एक फॉर्मूला पढ़ाया था, पता है एनपीवी का, PI minus one into initial investment, याद करो कि वन तो डिनोट करता है जितना इन्वेस्टमेंट उतनी रिकवरी, वन से एक्स्ट्रा जो पीआई है ना वो डिनोट करता है क्या, पर रुपी कितना एक्स्ट्रा वैल्यू जनरेट हो रहा है। अब एक रुपया का उतना है तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट जितना हमने इन्वेस्टमेंट किया है उससे इंटू करेंगे तो टोटल आ जाएगा। पूछा गया है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट यानी कि आउटफ्लो बताइए, इनिशियल इन्वेस्टमेंट बताइए, cost of capital discount rate बताइए, नेट प्रेजेंट वैल्यू एनपीवी बताइए, पेबैक पीरियड बताइए, करेक्ट। आ जाओ जरा, क्वेश्चन नंबर है फाइव, क्वेश्चन नंबर है फाइव। आईआरआर दे रखा है कितना, ट्वेल्व परसेंट, ठीक। आईआरआर क्या है, it is the rate at which NPV of a project is zero. ये ऐसा रेट है कि इस रेट पे अगर एनपीवी निकालोगे यानी कि कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू करोगे और आउटफ्लो घटाओगे तो एनपीवी जीरो आएगा, करेक्ट। यही पढ़ाया है आपको, ठीक है। लिखो आगे, IRR is a rate at which NPV is equal to zero. IRR ऐसा रेट है जहां पे उस रेट से अगर एनपीवी निकाला जाए डिस्काउंट करके कैश फ्लो को तो एनपीवी जीरो आएगा। It means.
देखिए कैश इनफ्लो कितना है, 1 lakh into present value annuity factor. हर एक साल अगर सेम ही इनफ्लो है तो एक साथ अगर प्रेजेंट वैल्यू करना है तो एन्यूटी फैक्टर। आईआरआर 12% है ना, 12% का एन्यूटी फैक्टर 4 साल का अगर ले ले और उसमें से ये तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो है, आउटफ्लो घटा दे, हमें नहीं पता प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो कितना है, तो एनपीवी आएगा जो कि है 0, क्योंकि आईआरआर पे तो एनपीवी 0 आता है। एनपीवी निकलता कैसे है, PV of inflow minus PV of outflow, और 1 lakh into present value annuity factor बताओ 12% पे, ये रहा, ये प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर है, चारों साल को जोड़ देंगे तो एन्यूटी फैक्टर आ जाएगा। कोई बताएगा मुझे कितना आएगा? ये आ रहा है 3.038, करेक्ट, 3.038 माइनस आउटफ्लो, या फिर आउटफ्लो को उधर लेके जाओ तो क्या आ जाएगा, is equal to outflow. Therefore outflow, इसी को कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट बोलते हैं या इनिशियल इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। कितना आएगा बताइए, 3,03,800। एक तो रिक्वायरमेंट यही थी, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट बताओ। आगे आइए, हमें पता है एनपीवी का फॉर्मूला होता है PI minus one into initial investment. PI question में दिया हुआ है कितना, 1.064, 1.064 माइनस 1 इंटू इनिशियल इन्वेस्टमेंट अभी अभी ताज़ा तरो निकाला है कितना, 3,03,800। एनपीवी बताइए। ठीक, पॉइंट को राउंड अप भी कर सकते हो, पॉइंट में लिख भी दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, थर्ड में आओ, एनपीवी पता चल गया ना, एनपीवी पूछा था, कॉस्ट ऑफ कैपिटल पूछा है, अच्छा एक पेबैक पीरियड पूछा है, इसके लिए तो ज़्यादा दिमाग ही नहीं लगाना। Payback period, discount <coughs> discounted payback नहीं पूछा है, पेबैक पीरियड पूछा है।
ठीक, अगर यूनिफॉर्म कैश फ्लो है, सेम ही कैश फ्लो हर एक साल आ रहा है, तो पेबैक पीरियड का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? इनिशियल इन्वेस्टमेंट, याद करो अगर सेम कैश फ्लो आ रहा है तो divide by cash flow after tax. Initial investment three lakh three thousand eight hundred, cash flow after tax कोई बताएगा? वन लाख है, कितना आ गया? ठीक, और क्या है? और पूछा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बताओ cost of capital. Cost of capital वो रेट है जिससे अगर डिस्काउंट करके आउटफ्लो घटाए तो एनपीवी आता है। एनपीवी का फॉर्मूला क्या है? Present value of inflow discounted at KC rate cost of capital minus outflow. NPV का फॉर्मूला क्या है कोई बताएगा मुझे? पीवी ऑफ इनफ्लो, किस रेट से पीवी निकालना है? Discounted at KC cost of capital के रेट से माइनस पीवी ऑफ आउटफ्लो। पता है एनपीवी हमें पता है, अभी अभी निकाला है nineteen thousand four hundred forty three point two, nineteen thousand four hundred forty three point two, correct. PV of inflow, inflow एक लाख है, हमें नहीं पता कौन सा रेट है, तो प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर लिख देंगे, माइनस आउटफ्लो मुझे पता है। प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर देखना जरा निकाल के, ये आ रहा है three point two three two four. Twelve percent तो नहीं है क्योंकि ट्वेल्व परसेंट तो आईआरआर है। ठीक, कौन सा ऐसा रेट है जिसका प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर यानी कि प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर का सम टोटल इतना आएगा, वही रेट होगा अपने लिए क्या? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। एक तो तरीका है बारी बारी जोड़ो, दूसरा तरीका है कैलकुलेटर पे कर लो। ये इलेवन परसेंट है ना, one divide by one point one one, चार साल का one two three four, GT button दबाओ, ये आ रहा है थ्री पॉइंट वन जीरो टू, ये तो नहीं है। टेन परसेंट में देखिए one divide by one point one, एक दो तीन चार, जीटी बटन दबाओ, थ्री पॉइंट वन सिक्स नाइन, ये भी नहीं है। थोड़ा बहुत माइनर सा जरूर फर्क पड़ेगा पर इतना नहीं पड़ेगा, आप कर सकते हैं। One divide by one point zero nine present value factor के लिए इज इक्वल टू एक साल का दो तीन चार, जीटी बटन दबाओ, थ्री पॉइंट टू थ्री।
नाइन आ रहा है वैसे क्योंकि <laughs> यहाँ पे राउंड अप है, पर थ्री पॉइंट टू थ्री जो है इसमें आ रहा है कितना, नाइन परसेंट का। अगर आप नाइन परसेंट का इंडिविजुअली भी जोड़ दो तो देखो कितना आएगा, zero point nine one seven plus zero point eight four two plus zero point seven seven two plus zero point seven zero eight, three point two three nine आ रहा है, ठीक है। ठीक, दो डिजिट मैच करेगा, उतना मैच ना भी करे क्योंकि हमने राउंड अप किया तो ऑब्वियसली एग्जैक्ट डिजिट तो मैच नहीं करेगा। हम ये लिख देंगे at nine percent present value annuity factor for four years is three point two three, therefore इतना लिखो, फिर नीचे लिखते हैं देयरफॉर नौ परसेंट पे क्या है, प्रेजेंट वैल्यू का फैक्टर कितना है, इतना है चार सालों का। देयरफॉर डिस्काउंट रेट या फिर कॉस्ट ऑफ कैपिटल नाइन परसेंट, ठीक है। ये अप्रोक्स क्यों यूज किया है, थोड़ा सा माइनर सा फर्क पड़ रहा है राउंड अप में, एग्जैक्ट नाइन परसेंट नहीं है। चलिए यहाँ पे आया अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का कंसेप्ट। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसी में ट्विस्ट एंड टर्न क्या पूछ सकता है करके ये भी मैं बताऊंगा। <coughs> Navjeevani hospital is considering to purchase a machine for medical projectional radiography which is price two lakh. Radiography के लिए एक हम मशीन हॉस्पिटल है, दो लाख का मशीन खरीदना चाहते हैं। The projected life is eight year and has expected salvage value इतना। सेल्वेज वैल्यू कितना है एटीन थाउजेंड और लाइफ जो है ना मशीन का वो एट ईयर्स है, इससे डिप्शन निकल जाएगा। Annual operating cost of machine is twenty two thousand five hundred. अब ये मशीन का खर्चा भी तो होगा चलाने का, ये है इतना। Expected to generate a revenue of one lakh twenty thousand per annum for eight years, ठीक है।
Presently hospital is outsourcing the radiography work to a neighbour test centre and earning commission of three lakh sixty thousand net of tax. अब देखो अभी क्या है, मशीन अगर ले लेंगे, मशीन नहीं था तो हम डॉक्टर क्या करते थे, बगल वाले टेस्ट सेंटर को रेफर करते थे, वहां से कमीशन आता था। मशीन <coughs> ले लेंगे तो मशीन की वजह से जो इनफ्लो आएगी, कमाई होगी वो तो होगी, लेकिन जो कमीशन कमाते थे वो तो नहीं होगी। और मैंने क्या बोला, opportunity cost is relevant for decision making, opportunity cost को लेंगे। अब यहाँ पे देखो ये कमाई नहीं होगी तो इसको लेना है, लेना कहाँ पे है, एक नोट लिखिए, क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, सिक्स, क्योंकि यहाँ आफ्टर टैक्स है, net of tax, before tax भी एग्जाम में बोल के पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पहले बनाते हैं, जब ये पॉइंट आएगा वहां पे मैं ध्यान दिलाऊंगा आप लोगों को और तब नोट्स लिखेंगे, ठीक। चलो इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना है, तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है two lakh, depreciation per annum बोले तो two lakh minus eighteen thousand divide by eight, cash flow after tax हर एक साल का निकालना होता है, ये इंपॉर्टेंट है। इस पार्ट में बस इसी के लिए पढ़ा ही रहा हूँ और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट इसी को मार्क करो। मशीन अगर लेते हैं तो रेवेन्यू कितना आएगा, less operating expense less depreciation, correct, PBT less tax, तो ये आएगा पैट, और उसमें डेप्शन जोड़ देते हैं। यहां तक करो जरा। अच्छा टैक्स का रेट कोई बताएगा मुझे, टैक्स कितना परसेंट से लग रहा है, थर्टी परसेंट। लेकिन जो कमीशन आता था वो तो नहीं आएगा, वो घटानी पड़ेगी।
क्या है, net of tax. Net of tax का मतलब आफ्टर टैक्स कमीशन। कितना आता था कमीशन, 36,000, तो ये आ जाएगा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। देखो अगर कोई अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, ये लिखना है नोट्स, एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए तरह तरह की लाइन यूज करता है। अगर कोई अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है considered in cash flow after tax, घटाएंगे उसको, लेकिन कहाँ घटाएंगे, तो दो कंडीशन, अगर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बिफोर टैक्स है, <coughs> अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बिफोर टैक्स है, या फिर कोई अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो दिया है, कोई इनकम तो दिया है जो कमा सकते थे नहीं कमाए, पर आफ्टर टैक्स दिया है, आफ्टर टैक्स, तो इसको घटाएंगे आफ्टर पैट, पैट निकालने के बाद। क्यों सर, आफ्टर टैक्स का कोई इनकम है ना तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बाद एडजस्ट होगा। ये बिफोर टैक्स अगर दिया होता तो 36,000 बिफोर टैक्स, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स इसको घटाते, यानी कि कहाँ घटाते, देखो प्रॉफिट बिफोर टैक्स ये रहा ना, इससे पहले यानी कि यहाँ पे घटाते, लेस कमीशन यहाँ पे घटाते, अगर बोलता कि ये बिफोर टैक्स है तो बिफोर टैक्सेशन। अगर बिफोर टैक्स बोले तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालने से पहले घटाएंगे, आफ्टर टैक्स बोले कि नेट ऑफ टैक्स दिया है कमीशन या आफ्टर टैक्स कमीशन इतना हम लॉस कर रहे हैं तो पैट निकालने के बाद घटाते। कोई मुझे बोल सकता है कि सर इसको मैं बिफोर टैक्स करके ऊपर घटा सकता हूँ, डेफिनेटली सेम ही आंसर आना है। कोई मुझे बोल सकता है सर अगर बिफोर टैक्स देता तो मैं उसे आफ्टर टैक्स 1 माइनस टी करके <laughs> आफ्टर टैक्स करके क्या मैं उसको नीचे घटा सकता था? डेफिनेटली। लॉजिक क्या है, अगर आफ्टर टैक्स है तो पैट के बाद मतलब टैक्सेशन के बाद घटाएंगे, बिफोर टैक्स है तो टैक्सेशन से पहले घटाएंगे, बस इतना लॉजिक है। ठीक, समझ में आया क्या? हमारे में आफ्टर टैक्स दिया था, मैंने पैट के बाद घटाया, यही बिफोर टैक्स देता ऊपर घटाता। क्या इसको यहाँ पे ना घटा के ऊपर घटा सकते हैं? यहाँ पे घटा सकते हैं, बिफोर टैक्स बनाना पड़ेगा, ये आफ्टर टैक्स है ना, बिफोर टैक्स बनाओ, 1 माइनस टी डिवाइड में करनी पड़ेगी तो बिफोर टैक्स होगा, इनटू में करोगे तो आफ्टर टैक्स होता है।
बताओ thirty six thousand divide by thirty six thousand divide by zero point seven, पता है fifty one thousand four hundred twenty nine अगर घटाते ऊपर तो सेम ही फर्क पड़ता। तो बिफोर टैक्स हो तो ऊपर घटाएंगे टैक्सेशन से पहले, आफ्टर टैक्स हो तो नीचे घटाएंगे। मैं क्या सजेस्ट करूंगा, बिफोर टैक्स दे या आफ्टर टैक्स दे, नीचे घटाने की कोशिश करना। अगर आफ्टर टैक्स हो तो सीधा ही घटा देना, बिफोर टैक्स है तो आफ्टर टैक्स करके नीचे घटाना, ठीक। आफ्टर टैक्स हमेशा फिगर क्या आता है, पॉजिटिव, ठीक, फिगर फ्रैक्शन में नहीं आएगा। चलो समझ में आया क्या? हाँ जी। एनपीवी निकालना हो तो ये कैसे निकलता है, PV of inflow minus PV of outflow. Inflow ये हर एक साल आएगा <coughs> कैश फ्लो कितने साल तक बताइए, आठ साल तक। और आठवें साल के एंड में एक और चीज आएगी ना, सेल्वेज वैल्यू आएगी एटीन थाउजेंड का। पोस्ट टैक्स सेल्वेज वैल्यू करने की जरूरत है क्या सर? स्ट्रेट लाइन मेथड है तो जितना सेल्वेज वैल्यू है पोस्ट टैक्स सेल्वेज वैल्यू भी उतना ही आएगा, क्योंकि कोई भी प्रॉफिट लॉस नहीं आता, ऐसा आपने बोला था, ठीक। तो चलो एक तो है ये जो हर एक साल आएगा आठ साल तक, three nine zero seven five into, तो प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर से करना पड़ेगा, हर एक साल ये आएगा तो हर एक साल का प्रेजेंट वैल्यू करने से बढ़िया है एक लिखो, सेम ही आएगा हर एक साल, तो सारे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर को जोड़ दो, इसको एन्युटी फैक्टर बोलते हैं। प्लस एटीन थाउजेंड तो आठवें साल के अंत में आएगा, तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से इंटू करनी पड़ेगी उस साल के, माइनस टू लाख अभी आउटफ्लो है। बोलो ये रहा जरा आठों साल का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कोई मुझे बताएगा? Five point three three four, correct, five point three three four. ये तो आठवें साल के अंत में आएगा सेल्वेज वैल्यू, उसके लिए प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर ये है।
एनपीवी क्या आया? पॉजिटिव। अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो डिसीजन क्या देंगे? लिख देंगे since the NPV is positive machine should be या proposal should be, machine should be acquired. कोई समझा क्या? अगर यही कमीशन बिफोर टैक्स बोला होता तो कहाँ घटाते? ऊपर घटाते टैक्सेशन से पहले। यही आफ्टर टैक्स बोला तो नीचे घटाया। कमीशन बिफोर टैक्स बोला होता तो क्या आप नीचे घटा सकते थे? उसी को आफ्टर टैक्स करके नीचे घटा दो। कोई भी चीज जो आफ्टर टैक्स है ना, कोई खर्चा का एडजस्टमेंट, इनकम का एडजस्टमेंट, कोई भी अगर आफ्टर टैक्स है तो पैट के बाद उसको एडलेस करेंगे, बिफोर टैक्स है तो पैट से पहले एडलेस करेंगे। ये याद कर लो, ये लिख लो अपने दिमाग में, छाप बिठा लो, ठीक है। एक बार आया क्वेश्चन, ठीक है, और दोनों चीज बोला कि एक बार बिफोर टैक्स भी मानिए कमीशन है तो, एक बार आफ्टर टैक्स भी मानिए, <laughs> ठीक। तो दो कैश फ्लो करते, अगर आफ्टर टैक्स होता तो ये, बिफोर टैक्स होता तो ये एक बार और करते, सब चीज सेम होता, बस कमीशन का अमाउंट फर्क पड़ जाता। बिफोर टैक्स में एक तो तरीका है यहाँ पे घटाते, या उसको बिफोर टैक्स दिया है तो आफ्टर टैक्स करते तब नीचे घटाते, तो दोनों एजम्पशन पे अलग अलग आता, दोनों एजम्पशन से अलग अलग एनपीवी आएगा, ठीक है। हाल ही में रिसेंट में ही एक दो आइटम पहले आया हुआ क्वेश्चन है सेमी क्वेश्चन का, मैंने दोनों वर्जन आपको समझा दिया। बिफोर टैक्स बोले तो ऊपर घटाओ, आफ्टर टैक्स बोले तो नीचे घटाओ। एडजस्टमेंट कहाँ पे करना है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन बढ़िया है। ये क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन हमने किया ना, फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल उसी की तरह है, बस इसमें पढ़ाने वाली बात क्या है, पढ़ाने वाली बात है ये line, the loss of any year will be set up from profit of subsequent year. किसी साल में अगर लॉस होता है।
तो सब्सिक्वेंट ईयर के प्रॉफिट में सेटअप हो जाएगा। यानी कि जिस साल लॉस होगा उस साल टैक्स सेविंग नहीं दिखाएंगे, उस साल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स उतना ही लॉस आएगा, लेकिन नेक्स्ट ईयर जब पैट प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बाद टैक्सेशन कैलकुलेट करेंगे तो पहले लॉस सेटअप करेंगे, बैलेंस जो प्रॉफिट बचा टैक्सेबल प्रॉफिट उस पर टैक्स निकालेंगे। याद रहेगा ये कौन सा केस है, सेकेंड केस है जो मैंने पढ़ाया था। तीन केस बोली थी लॉस के एडजस्टमेंट का, ये केस नंबर टू है। ठीक, इस क्वेश्चन को एक बार आप होमवर्क करके आना, कल प्रैक्टिस करना और कमेंट बॉक्स में लिखना इस क्वेश्चन को नेक्स्ट क्लास में कराए या ना कराए। अगर आप बोलोगे सर मत कराओ, नहीं कराओ, नहीं कराऊंगा। अगर आप लोग बोलोगे सर इस क्वेश्चन को एक बार करा दो, तो इस क्वेश्चन से ही क्लास को स्टार्ट करेंगे। फिलहाल आज की क्लास यहीं पे क्लोज करते हैं, मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में। टिल इंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़िया से पढ़िए। फ्रिक्वेंट रिवीजन जरूरी है, जो पास्ट में पढ़ चुके उसको बार बार याद करना बेहद जरूरी है। ठीक है, चलो।